और इस वक्त की बड़ी खबर करू करते हैं भीम आर्मी प्रमुक ने नई पार्टी का एलान कर दिया है आजाद समाच पार्टी नाम से नई पार्टी बना ली है चंदर शेखर ने नई पार्टी का एलान कर दिया है तो ये इस वक्त की बड़ी खबर 2022 में उत्तरप्रदेश क सियासी जंग में एक नई पार्टी की दस्तक भी हो गई है भीम आर्मी प्रमुख ने नई पार्टी का एलान कर दिया है और आजाद समाच पार्टी इस नाम इस पार्टी का रखा गया है चंदरशेखर ने इस नई पार्टी का एलान किया है तो आजाद समाच पार्टी इसको नाम दिया गया है तो भीम आरमी पहले इती एक बड़ा संगठन लेकिन अब आजात समाच पार्टी के तोर सियासत की गलियों में आगास भीम आरमी का हो चुका है आजाद समाच पार्टी नाम से नई पार्टी बना ली है चंदर शेखर ने नई पार्टी का एलान कर दिया है तो ये इस वक्त की बड़ी खबर 2022 में उत्तरप्रदेश की सियासी जंग में एक नई पार्टी की दस्तक भी हो गई है भीम आर्मी प्रमुख ने नई पार्टी का एलान कर दिया है और आजाद समाच पार्टी इस नाम इस पार्टी का रखा गया है चंदरशेखर ने इस नई पार्टी का एलान किया है गलियों में आगास भीम आर्मी का हो चुका है आजाद समाच पार्टी नाम से नई पार्टी बना ली है चंदरशेखर ने नई पार्टी का एलान कर दिया है तो यह इस वक्त की बड़ी खबर 2022 में उत्तरप्रदेश की सियासी जंग में एक नई पार्टी की दस्तक भी हो गई है भीम आर्मी प्रमुख ने नई पार्टी का एलान कर दिया है और आजाद समाच पार्टी इस नाम इस पार्टी का रखा गया है चंदरशेखर ने इस नई पार्टी का एलान किया है तो आजाद समाच पार्टी इसको नाम दिया गया है तो भीम आर्मी पहले ही थी एक आजाद समाच पार्टी नाम से नई पार्टी बना ली है चंदर शेखर ने नई पार्टी का एलान कर दिया है तो ये इस वक्त की बड़ी खबर 2022 में उत्तरप्रदेश की सियासी जंग में एक नई पार्टी की दस्तक भी हो गई है भीम आर्मी प्रमुख ने नई पार्टी का एलान कर दिया है और आजाद समाच पार्टी इस नाम इस पार्टी का रखा गया है चंदरशेखर ने इस नई पार्टी का एलान किया है की गलियों में आगास भीमार्मी का हो चुका है